आज मैंने लंच में दो तरह की सब्ज़ी बनाया है, एक हैदराबादी पनीर और एक है नेनुआ की सब्ज़ी मसाले वाली, जिसके साथ मैंने दाल यूज़ किया है। तो दाल को सबसे पहले मैं भिगो दे रही हूँ और उसको भिगो करके रख दिया है। और पनीर जो है मैं इसे घर पे ही बनाई हूँ। डेढ़ लीटर दूध का पनीर मैं इस तरह से, और ये राउंड शेप में है एक साथ। इसको सबसे पहले एक चम्मच तेल में मैं फ्राई कर ले रही हूँ। ज़्यादा तेल नहीं मैंने यूज़ किया है, इसी कारण से पीसेस इसके नहीं किए हैं। एक साथ इस तरह से भुनने के कारण क्या होता है कि कम तेल लगता है, तो मैं इस तरह से इसको भून ले रही हूँ। दोनों साइड से उलट पलट के भून करके ब्राउन होने तक इसको मैं निकाल लूँगी। जब ये भून जाएगा तब हम इसको पीसेस कर लेंगे। ये कम तेल में यूज़ करने का एक तरीका है, इसलिए मैं इसको इस, इस तरह से भून रही हूँ। असल में क्या होता है कि पीसेस करके भूनने पर ना थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा लगता है, और ये घर की बनी हुई पनीर है तो मैं इसके साथ इस तरह से इस तरह से रोस्ट कर रही हूँ। अब मैंने सब्जियाँ लिया है, दो प्याज मैंने लिया है, दो बड़े साइज़ की टमाटर ली है लाल लाल एकदम, और धनिया पत्ता एक मुट्ठा लिया है, हरी मिर्च और ये अदरक। ये सारी सब्जियाँ मैं चॉप कर लेती हूँ, इसका यूज़ मैं अभी करने वाली हूँ। तो सबसे पहले इसे छिलके हटा करके, जैसे कि ये प्याज का छिलका मैं हटा दे रही हूँ और इसको वॉश करके इसके पीसेस कर लूँगी। टमाटर को वॉश कर लिया है, धनिया पत्ता, ये सारी पीसेस कर लेते हैं और इसके बाद इसको भूनना है। तो सबसे पहले इसको मैं पीस कर ले रही हूँ। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगता है। इसकी क्या जो पॉपुलैरिटी है ये ना कि आप जैसे मैंने लिया है धनिया पत्ता, पालक भी ले सकते हैं इसके साथ, मतलब कि जो ग्रेवी बनेगी वो ग्री, ग्रीन आती है, ग्रीन फ्लेवर की। तो इस हैदराबादी पनीर की यही खासियत है कि ये ग्रीन फ्लेवर, यानी मैंने जो धनिया पत्ता यूज़ किया है इसके साथ आप पालक भी यूज कर सकते हैं। और मसाले की तरी जो होगी जो हरी हरी आएगी, मतलब कि ग्रीन इसकी मतलब कि स्पेशलिटी है हैदराबादी पनीर की। तो थोड़ा सा ये हेल्दी भी है और मसाले भी बहुत कम पड़ते हैं। तो इसमें मैंने डाल दिया है सारा। अब इसको पैन में गरम कर रही हूँ। एक चम्मच तेल डाला है, ज़्यादा इसमें नहीं ऑयल डाला है।
और इसको अच्छी तरह से गर्म करके इसमें जो हमने चॉप किया है प्याज, टमाटर, हरी धनिया, हरी मिर्च और अदरक, ये सारी चीज़ें मैं एक साथ इसमें डाल करके सौटे करूँगी। अच्छी तरह से सॉफ्ट होने तक पकाना है। प्याज को हल्का सा मतलब सॉफ्ट होने तक पकाना, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। तो सारी चीज़ें मैं एक साथ डाल दे रही हूँ। हरी मिर्च हो गया, अदरक हो गया, टमाटर, धनिया पत्ता। ये बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी लगता है और जैसा कि आप देख रहे हैं बनाते वक्त भी ये बहुत हेल्दी भी है, कम मसाले पड़ते हैं। धनिया पत्ता के साथ अगर आप प्रेफर करते हैं तो इसके साथ स्पिनच भी पड़ता है, तो वो भी हम यूज कर सकते हैं। इसे सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। इसके साथ मैं ऐड करने वाली हूँ काजू और नारियल का पाउडर। तो जो सूखा नारियल पाउडर मार्केट में मिलती है वो, या आप जो फ्रेश मिलता है वो भी यूज कर सकते हैं। और सेसमे, वाइट सेसमे तिल भी होती है, वो भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये हम ग्रेवी बनाने जा रहे हैं और पनीर की सब्ज़ी में ग्रेवी बनाने के लिए ये सारी चीज़ें, जो भी चीज़ है ऑप्शन है घर में अवेलेबल, हम यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने आधी कटोरी डाल दिया है नारियल का बुरादा और काजू। अब इसे मिला करके थोड़े से पका करके अब इसको ठंडा करके पानी ऐड करके इसका पेस्ट हम तैयार कर लेते हैं। तो ये है हमारी हैदराबादी पनीर की जो थिक ग्रेवी बनेगी उसकी मसाला तैयार हो रही है। तो इसको मैंने जार में ट्रांसफ़र कर दिया, ये ठंडा हो चुका है। पनीर को पीसेस कर लेते हैं बड़ी बड़ी साइज़ में। इस तरह से मैंने बड़े बड़े पीसेस कर दिया है। बड़े पीसेस खाने में बढ़िया लगता है, तो इसीलिए साइज़ थोड़ा बड़ा रखा है मैंने।
अब कढ़ाई चढ़ाया है, इसमें मैंने तड़का दिया है जीरे का और हरी मिर्च डाल देंगे, जीरा डाल देते हैं और कढ़ी पत्ता। कढ़ी पत्ता जो है ये मस्ट है डालना, क्योंकि हैदराबादी जो पनीर हम बना रहे हैं इसमें आप जो ग्रेवी बना रहे हैं उसमें धनिया पत्ता और पालक जो कि ग्रीन होता है कढ़ी बनाएंगे और करी पत्ता ये मस्ट है डालना, तभी टेस्ट आएगा। और इसमें डाल दिया है मैंने जो प्रिपेयर्ड मसाला है वो, और इसे हम पकाएंगे जब तक कि भुन न जाए अच्छी तरह से। अब इसे में हम मसाले डाल देते हैं ड्राई पाउडर, जैसे कि जीरा पाउडर हो गया, काली मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला और हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। इतना काफ़ी है मसाले डालने के लिए इसमें, जो कि पनीर की सब्जी में या किसी भी सब्जी में हम लोग जनरली डालते हैं वही इसमें भी पड़ेगा। और गरम मसाले में सारे मसाले इंक्लूड रहते हैं तो मैंने एक चम्मच डाल दिया है इसमें। लेकिन मसालों की क्वांटिटी मैंने बहुत ही कम डाला है, क्योंकि हैदराबादी मसाले में जो ग्रेवी हम बना रहे हैं वो गाढ़ी होती है, उसकी प्रीफर्ड ज़्यादा होती है ये इन मसालों से। अच्छे तरह से मसाले को भुनेंगे जब तक कि ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता है तब तक। मैंने फ्रेश मलाई डाला है दूध के साथ, तो आधी कटोरी मैंने डाला है। ये घर की फ्रेश में मलाई है, लेकिन मैंने दूध के साथ थोड़ा डाला है जिससे कि क्वांटिटी थोड़ा सा और जो फ्लेवर आएगा वो अच्छे से क्रीमी आएगी। और पनीर भी डाला, क्योंकि जो मैं क्वांटिटी ज़्यादा बना रही हूँ इस कारण से मलाई भी ज़्यादा डाला है। और ये देख रहे हैं मसाले का कलर बहुत बढ़िया आ रहा है, टेस्ट भी एकदम क्रीमी आएगा। अच्छी तरह से मसाला भून चुका है। फाइनली ये हमारी हैदराबादी पनीर तैयार हो चुकी है। गर्मा गर्म इसे नान हो या पराठा हो, किसी भी चीज़ के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। चलिए अब दूसरी सब्ज़ी हम तैयार करते हैं, जिसको हम लोग नेनुआ भी बोलते हैं, तुरई भी बोलते हैं। ये हरी सब्ज़ी में बहुत ही बेस्ट है। तो इसको मैं तड़का लगा रही हूँ जीरे से, हरी मिर्च से तेज़पत्ता डाल सकते हैं और इस प्लेटर होने देते हैं। ऑयल डाल करके इसको अच्छी तरह से तड़का लगा दे रहे हैं। और जो प्याज डाला है इसकी क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा डाली है क्योंकि बहुत बढ़िया लगता है इसके साथ प्याज है। और इसको एकदम ज़्यादा हम इसको सॉफ्ट होने तक पकाएंगे, ज़्यादा एकदम भूरा नहीं होएंगे, ब्राउन होने तक नहीं पकाएंगे। अब इसमें मैंने लहसुन डाल दिया है चॉप किया हुआ। एक कटोरी छोटी कटोरी से मैंने चना दाल इसे सोक करके रखा था, ऐड कर दिया है। अब फ्राई करते हैं इसको साथ में मसा प्याज के साथ। ये अच्छी तरह से भून चुका है। अब हम मसाले ऐड कर देते हैं, जैसे कि जीरा पाउडर और काली मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। ये सारे मसाले हम इसमें ऐड करके इसको भून लेते हैं। थोड़ा सा पानी इसको भूनने के लिए ऐड करेंगे। लाल मिर्च पाउडर मैंने ऐड कर दिया है। अब थोड़ा सा इसमें पानी हम डाल देते हैं क्योंकि ड्राई नहीं भून पाता है मसाला, तो थोड़ा सा ऐड कर दिया पानी भुनने के लिए। स्वाद के अनुसार नमक। तो मसाला देख रहे हैं बहुत ही बढ़िया कलर आया है, ये भुन चुका है। अब मसाला भुन गया है तो अब इसमें हम ये नेनुआ डाल दे रहे हैं और इसको पानी ऐड नहीं करना है, इसमें बहुत सारे पानी रहता है। तो गैस को पकाने समय फर्स्टली क्या करेंगे कि इसका फ्लेम कम कर देते हैं। अच्छी तरह से हम इसको मसाले के साथ मिला देंगे और गैस को कम करके इसको लीड लगा करके इसको पकाएंगे। अब जब लास्ट में क्या होता है कि थोड़ा पानी ये छोड़ता है तो इसको तेज़ करके हम इसका पानी थोड़ा सा ड्राई कर लेते हैं और ये मस्त हमारा सब्जी बन जाता है। बहुत ही मसालेदार ये सब्जी है, टेस्टी लगेगा। चना दाल के साथ अगर आप इसके अलावा चना भी प्रेफर करते हैं तो काला चना भी ऐड कर सकते हैं। और ये मस्त हमारी सब्ज़ी तैयार हो गई। दोनों तरह की सब्जियां मैंने लंच में बनाई है, एक थोड़ी मसाले वाली है और जो कि हरी सब्ज़ी भी है, मसाले थोड़ी सी मसाले है, और एक है hyderabadi paneer. दोनों सब्ज़ी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए हम गर्मा गर्म सर्व करते हैं, या राइस हो या पराठा हो या आप पूरी भी किसी भी चीज़ के साथ इसे गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं।